Hi friends, welcome to physics flyer the learner destiny. मैं और rajashrikabra वेलकम करती हूँ आप सबका ओनली ऑन physics FLYERS, जहाँ पर आज अपन बात करने वाले हैं commutation relation between raising operator and the angular momentum operator. जैसे मैंने पिछले वीडियो में लोअरिंग ऑपरेटर के साथ Angular Momentum Operator का Commutation Relation निकाला, इस वीडियो में अपन क्या करेंगे, Raising operator जो होता है आपका L प्लस, उसका जो Commutation Relation है वो निकालेंगे Lx के साथ, Ly के साथ, Lz के साथ। अब Lx, Ly और Lz क्या होता है? Lx, Ly and Lz are the angular momentum operator, okay, with x, y और z axis respectively. और उसके साथ अपन क्या करेंगे, L स्क्वायर का भी निकालेंगे, ओके, Angular Momentum स्क्वायर के साथ भी अपन निकालेंगे, ओके। और ये जो Lx, Ly, Lz और L स्क्वायर की वैल्यूज है वो कहाँ से आई, कैसे आई, इसमें आप कंफ्यूज मत होना, मेरे पिछले videos में आपको सब मिल जाएगा, लाइन वाइज मिल जाएगा, तो आप वो जाकर प्लेलिस्ट से मेरा प्लेलिस्ट देखो, एक पूरा Angular Momentum Operator दिया है, उसमें आपको सारे videos मिल जाएंगे और सारे videos में सारे वैल्यूज़ मिल जाएगी, ओके। तो बिना टाइम वेस्ट के चलो स्टार्ट करते हैं अपना Raising operator का commutation relation with a angular momentum operator Lx, Ly, Lz and L square, okay. तो let's get started guys. Firstly अपन फर्स्ट जो है वो निकालेंगे L स्क्वायर और L प्लस का Commutation Relation, ओके। तो अब आपके पास पता है कि L स्क्वायर वैसे की वैसा आएगा और L प्लस की जो वैल्यू है वो कैसे क्या आई थी अपने पिछले वीडियो में, अपने को L प्लस की वैल्यू मिली थी Lx plus I of Ly, value मिली नहीं थी, सॉरी, ये आपको पता होती है, ओके। तो अब क्या करेंगे, L स्क्वायर को पहले क्या कर देंगे, L स्क्वायर Lx मतलब उसको डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा कर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, minus I sorry plus I common निकाल लिया। क्यों कॉमन निकाला? क्योंकि वो कांस्टेंट होता है L स्क्वायर और Ly, ओके। अब आपको पता है L स्क्वायर Lx जो होता है, जब भी आप कोई भी L स्क्वायर के साथ अपने, मैंने ये पूरा एक वीडियो लिया था उसमें मैंने बताया था कि L स्क्वायर के साथ मतलब Angular Momentum के स्क्वायर के साथ आप Lx का निकालो, Ly का निकालो और Lz का निकालो, तो आपको Commutation Relation जीरो मिलेगा। That means they commute with each other, okay. तो this commute with each other, this also commute with each other, therefore we got zero, zero plus I into zero means what, zero. तो आपके पास क्या मिला, L स्क्वायर और L प्लस का, मतलब क्या कि Raising operator का Commutation Relation मिला किसके साथ, L स्क्वायर के साथ क्या मिला, Angular Momentum के स्क्वायर के साथ क्या मिला, जीरो, ओके। अब अपन देखेंगे Lx के साथ क्या मिलेगा, ओके। तो सेकेंडली आपको देखना है Lx और L प्लस का, ओके। तो Lx L प्लस का देखना है, तो Lx वैसे की वैसा, L प्लस की वैल्यू लिख दो, L प्लस की वैल्यू क्या है आपके पास, Lx plus I of L of Y, okay. Distributive law लगा दो, क्या हो जाएगा, Lx Lx plus I L X L Y. अब ये जो Commutation Relation है, मैंने हर एक रिलेशन बताया था आपको, मैंने ये बताया था कि जब कोई भी ऑपरेटर खुद के साथ Commutation Relation करता है, Commutation Relation अपन फाइंड आउट करते हैं तो आपको जीरो मिलता है। That means they can commute with each other, है ना। एल एक्स एल एक्स के साथ कम्यूट कर रहा है तो आपको क्या मिलेगा, zero plus I L X L Y. अब एल एक्स Ly की जो वैल्यू है वो जीरो तो नहीं मिलेंगी, फिर क्या मिलेंगी, देखो मैं यहाँ पर हमेशा ये ड्रॉ करती हूँ, क्यों ड्रॉ करती हूँ, आपको लर्न हो जानी चाहिए वो ट्रिक, इसलिए। एल एक्स का निकालना है, एल एक्स Ly का निकालना है, मतलब कैसे जा रहा है ये, anti clockwise, anti clockwise जा रहा है मीन्स आपको पॉजिटिव मिलेगा, है ना। तो I positive I H cross of L of Z. Okay, अब आई इंटू आई क्या हो जाएगा, I square H cross of L of Z, means आपको क्या मिला, minus H cross of L of Z, where I square जो होता है वो होता है माइनस वन। तो आपका जो Commutation Relation है एक्स और एल एक्स और एल माइनस का, मतलब Commutation Relation of angular momentum of X axis with किसके साथ, लोअरिंग, सॉरी लोअरिंग नहीं, Raising operator के साथ आपको क्या मिला, minus H cross of L of Z. अब देखो आपको लगेगा कि मैं बीच में बीच में छोटी छोटी मिस्टेक कर रही हूँ, मिस्टेक नहीं है, क्या है यहाँ पर L X L Y L Z L plus, वो इतने सारे एल एल है ना, तो इसके वजह से थोड़ा बोलने में ये हो रहा है। ओके, बाकी कोई कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पर। ओके, तो एल एक्स एल प्लस की निकाल ली, अब अपन क्या निकालेंगे, Ly एल प्लस की। ओके, तो Ly एल प्लस की क्या होगी आपके पास, तो अपनी जो थर्ड है वो अपन निकाल रहे हैं Ly एल प्लस की। अब एल प्लस की वैल्यू लिख दो, क्या हो जाएंगी, Ly एल प्लस की वैल्यू क्या है, L X plus I of L Y. Okay, बस डिस्ट्रीब्यूट कर दो, क्या हो जाएगा, L Y L X plus I L Y L Y. Okay, तो आपके पास Ly एल एक्स क्या है, देखो ये वापस X Y Z Y X है, मतलब क्या है, क्लॉकवाइज है। क्लॉकवाइज है तो आपको क्या मिल रहा है, क्लॉकवाइज है तो आपको आंसर क्या मिलेगा, जल्दी से बताओ ना। क्लॉकवाइज है तो आपको आंसर, आपको आंसर मिलेगा माइनस में। ओके, क्लॉकवाइज है तो आपको आंसर क्या मिलेगा, माइनस में। क्या है, minus I H cross of L of Z plus L Y L Y में जीरो, तो आपको आंसर क्या मिला, minus I H cross of L of Z. तो आपके पास Ly और एल प्लस का जो Commutation Relation है वो ये मिला। ओके, अब बचा सिर्फ एक ही, क्या बचा, L Z L plus. Okay, तो आप क्या कर दो, एल प्लस की मतलब Raising operator की वैल्यू लिख दो, क्या होगा, L Z L of X plus I L of Y. Distribute करो, डिस्ट्रीब्यूट लॉ लगाए तो L Z L of X plus I L Z L of Y. अब देखो L Z L of X मतलब क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है तो आपको क्या मिलेंगी वैल्यू, पॉजिटिव, तो I H cross of L of Y plus I L Y L Z L Y है, मतलब L Z L Y क्या है, क्लॉकवाइज है, क्लॉकवाइज है तो आपको आंसर कैसे मिलेगा, माइनस में, तो minus I H cross of L of X. Okay, so अपने पास जो L Z Ly की वैल्यू है वो अपन ने पुट कर दी। अब इसको पुट करने के बाद में अपन इसको क्या कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। तो मेरे पास ऊपर क्या मिला, I H cross of L of Y minus plus minus I square H cross of L of X. अब माइनस आई स्क्वायर की वैल्यू क्या, आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, minus one, minus minus plus, तो हो जाएगा आपके पास H cross of L of Y plus H cross of L of X. अब एच क्रॉस मैंने निकाल दिया कॉमन, तो मुझे मिला I L of Y plus L of X. इसको मैंने रिशफल किया, रीअरेंज किया, कुछ भी बोल लो, L X plus I of L of Y. अब L X plus I of L of Y क्या है, L प्लस है ना, तो H cross of L plus आपको जो है उसका आंसर ये मिला। मीन्स क्या कि एल जेड के साथ आपने Commutation Relation निकाला Raising operator का, तो आपको क्या वैल्यू मिली, H cross of L of plus. Okay, आपको ये सारे समझ गए। अब अपन ने क्या क्या देखा ये देखो, वी हैव डिस्कस, अपन ने अभी तक क्या देखा, अपन ने L प्लस को किसके साथ देख लिया, Lx के साथ देख लिया, L ऑफ वाई के साथ देख लिया, L ऑफ Z के साथ देख लिया और L स्क्वायर के साथ देख लिया। ओके, इस चारों का Commutation Relation आपने फाइंड आउट कर लिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें अपन बात करेंगे commutation relation between what two things, L plus और L माइनस, इसके दोनों का Commutation Relation रह चुका है, तो ये अपन फाइंड आउट करेंगे। ओके, फिर यहाँ पर अपने जो ऑपरेटर्स के Commutation Relation है वो सारे हो जाएंगे। ओके, लैडर ऑपरेटर के हो गए, Angular Momentum Operator के हो गए, L स्क्वायर के साथ भी हो गए, means all the operators relation अपने फिनिश हो जाएंगे। ओके, तो लास्ट लेक्चर है अपना ऑपरेटर्स के लिए, मतलब सिर्फ Commutation Relation of the operator का लास्ट लेक्चर है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much for watching this video. अगर मेरे videos आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करना, comment करना और subscribe करना ना भूलिएगा, और ऐसे ही physics FLYERS को प्यार देते रहिएगा और हाँ ज़रूर शेयर करिएगा इन videos को। ओके, तो thank you very much for watching this video.